आज के इस वीडियो में हम अपने सारा आकाश के पूर्वार्ध साँझ के छठे अध्याय को शुरू करने वाले हैं, जिसमें हमें एक चेंज देखने को मिलता है कि प्रभा जो है वह अपने मायके से वापस अपने घर आ गई है और यहाँ पे समर का जो है उसके प्रति जो व्यवहार है वो पहले तो बहुत ठीक रहता है, वो पहले उसके प्रति भावुक होता है, लेकिन बाद में वह चल के कुछ और हो जाता है। तो वह क्या होता है इसको जानने के लिए हमें ये पूरा लेख पढ़ना होगा। तो चलिए शुरू करते हैं। कॉलेज से लौटते समय अमर मिला। दोनों हाथों में फुटबॉल घुमाता हुआ शायद कहीं खेलने जा रहा था। देखते ही बोला, समर भैया भाभी को लेकर आ गया हूँ। मैं सिर झुकाए चला जा रहा था, एकदम चौंक गया। मुंह से आश्चर्य से निकला, अच्छा। और घर लौटने को उठते कदम सहसा रुक गए। कुछ देर निरुद्देश्य सा उसके मुंह की ओर देखता रहा, फिर पूछा, कोई खास बात? तो हम यहाँ पे क्या देखते हैं कि समर जो है वो घर की तरफ जा रहा होता है, तभी उसे उसका छोटा भाई अमर मिलता है, जो कि उसे ये कहता है कि भैया मैं भाभी को लेके आ गया हूँ। तो समर इस पे थोड़ा चौंक उठता है और फिर वो उसे पूछता है कि क्या कोई खास बात है। अब प्रभा का घर वापस आ जाना समर के लिए थोड़ा सा चौंकाने वाला था, क्योंकि वह नहीं चाहता था कि प्रभा वापस वहाँ पे घर में आए, इसलिए वो थोड़ा चौंक गया था। खास बात तो कुछ नहीं, बड़ी मुश्किल से भेजा है भैया, उनके घर वाले बड़े बदतमीज हैं, मैं तो साफ कह देता हूँ आगे से नहीं जाऊँगा। अब अमर कहता है कि खास बात तो कुछ नहीं है, लेकिन उनके घर वाले बड़े बदतमीज हैं, मैं आगे से नहीं जाऊंगा कभी भी भा, भाभी को लेने के लिए। क्यों, पकड़ कर पीठ पाट दिया क्या? मैंने कंठ को भड़स दबाकर नीचे स्वर में जहर बुझी मुस्कुराहट के साथ पूछा। बस पीटना ही बदतमीजी होती है क्या? उठते बैठते जब देखो तब तुम्हारी बड़ी भाभी ऐसी, तुम्हारे अम्मा बाबूजी ऐसे, हम लाख बुरे हों लेकिन अपने घर वालों के बारे में ऐसी बातें नहीं सुनेंगे। उसने मेरी चिंता किए बिना उद्धत ढंग से कहा। अब जब अमर से समर ने पूछा कि तू क्यों नहीं जाएगा, क्या कोई खास बात हो गई क्या वहाँ पे, क्या तुझे पीट वीट दिया क्या उन लोगों ने? तो उन्होंने तो उसने कहा कि नहीं, उन्होंने पीटा वीटा तो नहीं, लेकिन वो हमारे घर के बारे में बुराई जरूर कर रहे थे कि तुम्हारे भाई भैया ऐसे हैं, तुम्हारे अम्मा बाबूजी ऐसे हैं। और वो ये कहता है कि हम लाख बुरे क्यों ना हो, लेकिन अपने घर वालों का अपमान हम नहीं सह सकते।
और समर भैया कैसे हैं, यह नहीं बताया? मैं एकदम पूछ बैठा। स्वर में अनजाने ही कोमलता आ गई थी, जाने उसने मुझे अपने घर जाकर कैसा बताया होगा। फिर समर पूछता है कि समर भैया कैसे हैं, मतलब समर अपने बारे में पूछता है कि क्या उसके ससुराल वाले उसके बारे में कुछ नहीं बोले। भैया यही तो बात है, तुम्हारी वहाँ सब तारीफ करते हैं। तारीफ? मैं अर्थात आश्चर्य से चौंका, फिर अविश्वास के साथ बोला, तू समझा नहीं होगा। तो जब समर अपने बारे में पूछता है कि क्या उसके ससुराल वालों ने उसके बारे में कुछ कहा, तो अमर कहता है कि वह वहाँ पे तारीफ़ किया जाता है, उसकी वहाँ पे बहुत तारीफ़ की जाती है। तो वो इस बात से चौंक जाता है क्योंकि उसने जिस तरीके का व्यवहार प्रभा के साथ किया था, उसके बाद शायद ही कोई घर होगा जहाँ पे उसका मान सम्मान किया जाए। तो जब उसे लगा कि सब उसकी तारीफ कर रहे हैं तो वह चौंक गया ये बात को सुनकर, और उसे यह लगता है कि अमर जो है वह यह बात नहीं समझ पाया होगा, जिसके कारण उसे यह लगा होगा कि समर की तारीफ वहाँ पे लोग करते हैं। हाँ, यह भी हो सकता है, उसने मान लिया। वैसे तुम्हारे बारे में ज़्यादा बातें नहीं हुई, बस एक आध बार पूछा था कितनी पढ़ाई और रह गई है और इस समय प्रभा को ले जाने से पढ़ाई का नुकसान तो नहीं होगा। यह भी कह रहे थे कि जितना पढ़ेंगे उन्हें तो खुशी ही होगी। हाँ, इस बात का बुरा मान रहे थे कि पहली बार तुम्हें ही लेने जाना चाहिए था, यह कायदा है। मैंने समझा तो दिया कि गौना तो शादी के साथ ही हो गया था, फिर भैया आजकल बड़ी मेहनत कर रहे हैं। तो अमर को जब समर कहता है कि तू नहीं समझ पाया होगा, उनका यह व्यंग करने का कोई इच्छा होगी, तो अमर कहता है कि हाँ, हो सकता है मैं नहीं समझ पाया होऊंगा, लेकिन वह कुछ खास आपके बारे में नहीं कह रहे थे, बस इतना ही कह रहे थे कि आपकी और कितनी पढ़ाई शेष है और आप क्यों नहीं लेने आए, आपको प्रभा को वापस लेने आना चाहिए था। लेकिन मैंने कह दिया कि कि गौना तो शादी के साथ ही हो गया था, तो वह जो पति के साथ जाने की रस्म होती है वो तो तभी पूरी हो गई थी। अब भैया थोड़ा बिजी रहते हैं तो इसी कारण से वह नहीं आ पाए, बस और तो सब ठीक है। उसके आत्म प्रशंसा को प्रवाह को रोककर मैंने पूछा। तारीफ शब्द से जो जिज्ञासा गले तक उमड़ आई थी उसका समाधान इन बातों से नहीं होना था। तू समझा नहीं होगा कहकर मैंने अमर को उकसाना भी चाहा और पक्का भी करना चाहता था कि कहीं उनकी बातों में व्यंग तो नहीं था। अब क्या पूछूं, उठती लहरों की तरह यह शब्द मेरे मानसिक उद्योग को बुरी तरह बढ़ाए जा रहा था। अब जब समर को अपने बारे में यह पता चला कि वहाँ पे उसका सब सम्मान करते हैं, वहाँ पे सब उसका तारीफ करते हैं, तो वो और जानना चाहता था कि क्या सच में लोग वहाँ पे उसकी तारीफ करते हैं या फिर वह सिर्फ उनका एक व्यंग करने का तरीका है। समर यह जानना चाहता था, तो वो अमर से कुछ और बातें निकालना चाहता था लेकिन नहीं निकल पा रहा था। मन में एक प्रबल आवेश उठा कि किससे जाकर पूछूं कि तुमने मेरे बारे में क्या कहा। उस एक क्षण को मुझे लगा कि कितना घोर अनुचित व्यवहार किया मैंने भी।
आज अदालत में खड़ा करके कोई मुझसे पूछे कि सुहागरात के दिन तुम अपनी पत्नी से क्यों नहीं बोले थे? क्या केवल इसलिए कि तुम्हें देखते ही गठरी बनकर नहीं बैठ गई और यूं ही खड़ी रही थी, या फिर सिर्फ इसलिए कि तुम्हारी आकांक्षाएं बहुत ऊंची थी और तुम नारी को उसमें बाधक मानते थे, विवाह तुम्हारी इच्छा के विरुद्ध कर दिया था? छी, यह भी कोई ठोस कारण है ना बोलने का? अपने पक्ष का समर्थन करने के लिए उस समय मैं क्या जवाब दूंगा, क्या आधार बताऊंगा उस सारे व्यवहार का, सिवा एक भावुक आवेश के। मुझे लगा मेरा सारा व्यवहार गलत ही नहीं, मूर्खतापूर्ण भी था। आत्मग्लानि से मेरा मन भर आया। तो जब समर को पता चला कि वहाँ पे सब उसकी तारीफ करते हैं तो वह जानना तो और चाहता था, लेकिन ठीक उसी समय उसके मन में एक और विचार आया कि उसने प्रभा के साथ कितना बुरे तरीके से व्यवहार किया है। अगर कभी कोई उसे कोर्ट में घसीट के ले आता है और पूछता है कि तुमने अपनी पत्नी से बातचीत क्यों नहीं की, सिर्फ इसलिए क्योंकि वह तुम्हारे सामने नहीं आई और वह खड़ी की खड़ी रह गई, सिर्फ इसलिए क्योंकि उसने तुम्हारी महत्वाकांक्षाओं को पूरा नहीं किया, तो वह यही सोचता है कि मैंने प्रभा के साथ कितना घोर अनुचित व्यवहार किया है। और यह पहली बार होता है कि समर कुछ इस तरीके के का सोचता है। बस और तो कोई खास बात नहीं है। पूछते थे कि कब लौटाएंगे, भाभी कुछ कमज़ोर सी हो गई है, सो कहते थे कि ज़रा दवा वगैरह की ज़रूरत पड़े तो ध्यान रखिए, अमर ने कहा और चलने को तैयार हो गया। अब अमर ने कहा कि और कुछ खास बात तो नहीं हुई, और वह पूछ रहे थे कि प्रभा को वापस कब लौटाएंगे, भाभी कुछ कमज़ोर सी हो गई है, मतलब प्रभा कुछ कमज़ोर हो गई है तो उसके देखभाल करने को कहा गया है, उसकी दवाई दारू के ऊपर में ध्यान देने को कहा गया है। क्या तबीयत खराब रही थी? मैंने एकदम पूछा और साथ ही अपनी कमज़ोरी पर झेप भी आई। हाँ शायद रही हो, दार्शनिकों की तरह कहता हुआ अमर फुटबॉल को यूं ही उछालता और लपकता हुआ गायब हो गया। तो समर ने पूछा कि क्या तब उसकी तबीयत खराब थी? तो उसने कहा हाँ हो सकता है, और उसके बाद अमर वहां से चला गया। ध्यान रखने को कहलवाया है। हूँ, यहाँ बाबूजी कह रहे थे कि ठीक समय पर खाना पीना मिल जाए, दूसरी बार बहू आई है और सारा काम उसी से कराने की योजनाएं बन गई हैं, कम से कम दो एक बार तो आ लेने देते, हमारे घर का रवैया भी अजब है। तब क्या उसने मेरी तारीफ की होगी सचमुच? नहीं नहीं, अमर समझा नहीं होगा। तो जब अमर वहाँ से चला जाता है तो समर फिर से अपने आप से बात करने लग जाता है कि ध्यान रखने को कहा था। हाँ हमारे यहाँ तो बस खाने को मिल जाए वही बहुत बड़ी बात होती है, और यहाँ पे तो सब कह रहे थे कि नई बहू आई है तो उसी से सारा काम करवाएंगे। अरे दो तीन बार उसे आल तो लेने दो, उसे कम से कम सांस तो लेने दो, फिर काम करवा लेना। हमारे घर का भी रवैया अजब है। तब उसने क्या मेरी तारीफ की होगी सचमुच? नहीं नहीं नहीं, अमर समझ नहीं पाया होगा। और वह फिर से सोचता है कि क्या प्रभा ने अपने घर जाकर सच में उसकी तारीफ की होगी, और बाद में वह इस निष्कर्ष पर पहुंचता है कि नहीं नहीं, अमर समझ नहीं पाया होगा उनकी बातें। यूँ घर चलते समय बड़ी झिझक लग रही थी, लेकिन लगा कि पिछले दिनों छाई उदासी की काई छट गई है और नीचे का निर्मल लहराता जल निकल आया है। किसी तरह इस बात पर विश्वास नहीं हो पा रहा था कि उसने घर जाकर मेरे बारे में कुछ भी नहीं कहा। नहीं जी, कुछ न कुछ तो कहा ही होगा, कहीं ऐसा भी हो सकता है, लेकिन अगर कहा होता तो अमर से बात ताने में ढाल कर किसी न किसी तरह कह ज़रूर देती, और लोगों के बारे में भी तो कहा ही गया। उस समय मुझे अपनी प्रचंड मूर्खता पर क्रोध आता रहा कि मैंने जी भरकर उसका चेहरा भी नहीं देखा, तब उसके सामने पड़ूंगा कैसे, यही सोच सोच कर प्राण सूखे जा रहे थे। अब समर जो है वह अपने घर की तरफ जा रहा था और उसे लग रहा था कि इतनी दिनों से जो छाई उदासी थी वह अब धीरे धीरे जा रही थी और जो निर्मल पानी है, मतलब वो अपने लाइफ को एक पानी की तरह कहता है कि जब पानी के ऊपर से जो काई होती है वह जब हट जाती है तो कैसा शुद्ध जल नीचे से निकलता है, उसका जीवन में भी यही हो रहा था। और वह बार बार यही सोचता है कि क्या प्रभा ने सचमुच जाकर उसके बारे में तारीफ की होगी, और वो यही सोचता है कि अगर उसने सच में किया होगा तो अब वो अब उसके सामने जाकर किस तरीके से बातचीत कर पाएगा, अब उसके सामने पड़ूंगा कैसे, यही सोच सोच कर प्राण पखेरु सूखे जा रहे थे। यह ना बोलने का बंधन पालने में क्या तुक थी। उस समय मन में आ रहा था कि अपने प्रति किए गए बड़े से बड़े अपराध को या तो हंसकर टाल दूं या ध्यान ही ना दूं। अपने पर आश्चर्य भी हो रहा था कि इतनी ताजगी, ऐसी हल्कापन मेरे भीतर कहाँ भरा था। अब समर जो है वो अपने घर की तरफ जा रहा था, लेकिन वो झिझक भी रहा था कि प्रभा ने उसके बारे में घर में कुछ नहीं कहा तो वो किस तरीके से प्रभा से बातें करेगा। तभी भी निहायत गंभीर चेहरा लिए अपने को अधिक से अधिक स्वाभाविक बनाए मैं घर आया, मानो अमर मुझे नहीं मिला और ना मुझे प्रभा के आने की बात ही पता है। सुस्ता थका हुआ सा और सूखे होंठ लिए मुझे देखकर दूर से ही मुन्नी चिल्लाई, समर भैया भाभी आ गई है। और समर जो है वह घर जा रहा था, लेकिन उसने अपने आप को ऐसा ढाल लिया कि ना तो उसे अमर मिला रास्ते में जिसने उसे प्रभा के बारे में बताया और ना ही उसे प्रभा के वापस आने के बारे में कुछ भी पता है। और जब वह घर जाता है तो उसकी बहन कहती है कि समर भैया भाभी आ गई है। आ गई तो मैं क्या करूं, जाने कैसे मेरे मुंह से निकला और उसी पल वह डॉक्टर को दिखलाने वाला संकेत भी दिमाग में कौंध गया। मन अकारण ही झुंझला आया। अपनी कोठरी की ओर इस तरह चलता रहा जैसे कॉलेज से बहुत परिश्रम करके आया हूँ और अब अपनी पुस्तकें रखने की जल्दी में हूँ। उस समय अपने आप को किस तरह नियंत्रित कर रहा था मैं ही जानता हूँ। अब समर के दिमाग में बहुत कुछ चल रहा था, लेकिन वह कुछ भी व्यक्त करना नहीं चाहता था। और जब उसे अपनी बहन मुन्नी ने कहा कि समर भैया प्रभा वापस आ गई है, तो वह कहता है अगर वापस आ गई तो मैं क्या करूं। वह ऐसा बोलना तो नहीं चाहता था, लेकिन उसके मुंह से यह ऐसा निकल गया। और वह अपने कोठरी की तरफ जा रहा था और वह कोठरी की तरफ जाते जाते उसे बड़ा भारी महसूस हो रहा था। खुले किवाड़ों से सामने ही कोठरी में मुझे उसका संदूक दिखाई दिया। मन फुलक उठा, उत्सुकता हुई कि देखूं कमरे में और क्या क्या नई चीज़ें आ गई है। यह जानकर संतोष भी हुआ कि प्रभा को रहने को कोई और जगह नहीं है, रहना तो मेरी ही कोठरी में है। विवाह के दिनों में जो कमरा हमें मिला था वह फिर से भाई साहब के कब्जे में आ चुका था। अब तो उसे बोलना ही पड़ेगा, देर से या जल्दी। अब जब समर अपने कोठरी में आया तो उसने वहाँ पे प्रभा का संदूक देखा और और भी नए सामान देखी, तो उससे उत्सुकता हुई यह जानने के लिए कि क्या क्या प्रभा अपने घर में लाई है। और उसने यह भी सोचा कि प्रभा के पास अब रहने को कोई और जगह भी तो नहीं है। वह कोठरी जो उसे शादी के समय मिली थी वह तो उसके भाई साहब की थी जो उसने वापस ले ली थी। अब उसे तो उसकी ही कोठरी में रहना पड़ेगा और उन दोनों को तो अब बातचीत करना ही पड़ेगा, देर से या जल्दी। मैं अब भी उतना अकड़ नहीं दिखाऊंगा। कमरे में एक खूंटी पर चादर टंगी थी जिसे वह ओढ़ कर आई होगी। एक और दीवार के सहारे प्लास्टिक की चप्पलें, संदूक की बगल में ही बांस की एक डोलची, उसमें सफ़र का सामान था। इधर उधर देखकर मैंने चुपके से तौलिया हटाया। गोल गोल मोड़ कर एक माया रखी हुई थी, रेलवे बुक स्टॉल से खरीदी होगी। एक पन्ना पलटा, बड़े साफ और मोती जैसे अक्षरों में लिखा था प्रभा। मन में उठा पास में भी अपना नाम लिख दूं, फिर झट सारी चीज़ें चुपचाप रख दी, अगर देख लिया तो क्या समझेगी। अब समर जब वहाँ पे आया हुआ नए सामान को देखता है तो उसे मन करता है कि वह एक बार सभी सामान को देखे, और वह देखता भी है। वह जब सामान को इधर उधर करता है तो उसे एक किताब मिलती है जिसके ऊपर प्रभा लिखा होता है। उसे मन करता है कि वह उसके बगल में ही अपना नाम भी लिख दे, लेकिन वह फिर से किताब को वहीं पे वापस रख देता है। दिन ढल चुका था, मैं चुपचाप बाहर आ गया। भाभी और मुन्नी की निगाहों से जानबूझकर बचता हुआ सा। किसी के सामने पड़ने को मन नहीं था, सभी मजाक करेंगे। कहाँ जाऊं? लॉन में जाकर पड़े रहने की भी इच्छा नहीं थी। मंदिर जाना उस घटना के बाद बंद कर दिया था। दिवाकर के यहाँ जाने की इच्छा हुई, लेकिन टाल दिया। पता नहीं कितनी देर लगे यों सड़क पर भटकता रहा। छोटे छोटे ठेले लगाए पंजाबी शरणार्थियों ने साबुन सा की फेरियां लगानी शुरू कर दी थी। अब दिन ढल चुका था और समर अपने घर से बाहर रास्ते पर टहलने के लिए आ गया था और वह रास्ते पे यूं ही टहल रहा था। उसके मन में मंदिर जाने का भी ख्याल आया, लेकिन उसने अब मंदिर जाना भी छोड़ दिया था। उस उसके मन में अपने दोस्त के यहाँ जाने की भी इच्छा हुई, लेकिन उसे भी उसने टाल दिया। और वह और बाद में उसने पंजाबी शरणार्थियों के द्वारा जो ठेले लगाए जाते हैं उसको देखा। लड़के मूंगफली और चने बेचने लगे थे। कुछ फुटपाथों पर काठ की दुकानों पर कपड़े बेचने लगे थे। एक बात माननी पड़ेगी, कितने साहस और अध्यवसाय के साथ इन लोगों ने अपने को जमाना शुरू कर दिया है। इतने भयानक कष्टों के बाद, ऐसी प्रलय से गुजर चुकने के बाद हम लोग तो केवल भीख ही मांगते पड़ते हैं। क्या क्या नहीं इन्होंने सहा, क्या क्या नहीं देखा। अपने छूटे हुए वैभव को, बिछड़ी हुई धरती को याद करते हैं, मरे हुए को रोते हैं और फिर नए सिरे के उद्यम के में लग जाते हैं। औरतें दिन रात नलों के बीच बैठी कपड़े कूटती रहती है। बहुत दिन बाद याद आया कि मैं संघ के बौद्धिकों में भी नहीं गया, उधर ही चलूं, लेकिन इतने दिन ना आने का क्या कारण दूंगा। झेप भी लगेगी, आज नहीं फिर किसी दिन जाऊंगा। जब समर ने देखा कि पंजाबी शरणार्थी और भी बहुत सारे लोग वहाँ पे दुकान लगा रहे थे, तो उसने उनके बारे में सोचा कि इन लोगों ने कितना कष्ट सहा है, फिर भी यह कितने मेहनती हैं कि इन सब ने फिर से अपनी ज़िंदगी को एक नया आरंभ देना शुरू कर दिया है। अब यहाँ पे उसने ऐसा क्यों कहा है, यह कहानी जो है वह भारत पाकिस्तान के विभाजन के समय लिखी गई थी। तो उस समय पाकिस्तान से भी भारत बहुत शरणार्थी आए हुए थे और और भारत से भी पाकिस्तान बहुत शरणार्थी गए हुए थे। तो उन्हीं शरणार्थियों को अब भारत में बहुत ही कष्ट सहना पड़ा था और वह कष्ट को जैसे तैसे सहकर वो अपनी ज़िंदगी जी रहे थे। उसी को समर कहते हुए कहता है कि इन लोगों ने इतना कुछ सहा है और इतना कुछ सहने के बाद भी ये लोग देखो कितनी मेहनत कर रहे हैं। अगर हम होते तो हम तो भीख ही मांगने लग जाते। फिर समर यह सोचता है कि वह बौद्धिक भी बहुत दिनों से नहीं गया और उसे बौद्धिक जाने का इच्छा भी होता है, लेकिन वह यही सोचता है कि अगर वह बौद्धिक जाएगा तो वह वहाँ पर जाकर क्या कहेगा कि इतना दिन वह क्यों नहीं आया। फिर उसने वहाँ जाने का निश्चय तोड़ दिया। पिछला सारा विषाद और सारी चिंता कहाँ चली गई, मुझे खुद आश्चर्य था। कल जब इसी समय पुल से गुजर रहा था तो तनाव से नसें फटी जा रही थी। यह प्रभा सच ही बहुत गहरी और समझदार लड़की है। कोई और लड़की होती तो घर जाकर मेरी बुराई करती कि मुंह दिखाने की हिम्मत ना पड़ती। बताया होगा कि पढ़ने में व्यस्त हैं, परीक्षा पास आ रही है। यह तो फर्क है एक पढ़ी लिखी लड़की के और एक बेपढ़ी लड़की में। हूँ, हमारे यहाँ भी क्या उस दिन ज़रा सा नमक ज़्यादा होने से बावेला मचा। अरे आदमी है, ज़रा ज़्यादा नमक पड़ ही गया तो ऐसी क्या मुसीबत आ गई। और अब क्या उसे ज़िंदगी भर माफ़ नहीं किया जा सकता? भाई नई नई बहू आई, घबरा गई होगी नई जगह नए आदमियों के बीच में, और अम्मा और भाभी जैसे भयानक आलोचक, बेचारी बौखला गई होगी। मुझसे ही कोई कह दे कि क्लास में खड़े होकर एक पेज पढ़ दो तो एक लाइन भी पढ़कर नहीं सुनाई जाएगी। खड़ा खड़ा हकलाता रहूँगा और सारा शरीर पसीना पसीना हो जाएगा। फिर समर जो है वह पुल पे जाता है और वह एक दिन पहले के अपने मनस्थिति को सोचता है और कहता है कि ठीक एक दिन पहले उसकी नसें फटी जा रही थी और आज देखो वह कितना शांत है। उसे प्रभा के ऊपर में एक अच्छा महसूस होता है कि प्रभा जो है वह काफ़ी अच्छी लड़की है कि उसने घर जाकर उसके बारे में कुछ भी अनुचित नहीं कहा, नहीं तो कोई और लड़की होती तो वह पक्का घर जाकर उसके बारे में कुछ ना कुछ तो बोल ही देती। और उसे फिर पछतावा भी होता है कि क्यों उसने उस दिन खाते वक्त इतना बावेला मचाया। अरे नमक था ज़्यादा पड़ ही गया होगा, इसमें इतना करने का क्या बात था, और क्या उसे ज़िंदगी भर के लिए माफ़ नहीं किया जा सकता है। वह नई नई आई होगी सो घबरा गई होगी, और ऊपर से अम्मा और भाभी जैसे आलोचक तो हमारे घर में है ही, बेचारी बौखला गई होगी। मुझसे ही अगर कोई कह दे कि क्लास में उठकर एक पेज पढ़ दूं तो मुझसे नहीं हो पाएगा, तो उससे मैं कैसे एक अपेक्षा रख सकता हूं कि वह पहले ही दिन इतना अच्छे से अपने घर में व्यवहार करेगी, इतना अच्छे से घर में खाना बनाएगी। समर को प्रभा के प्रति किए गए व्यवहार को लेकर शर्म और दुख हो रहा था कि उसने इस तरीके का व्यवहार आखिरकार क्यों किया। असल में मैं शुरू से ही बहुत जल्दबाज रहा हूँ, ज़रा कोई बात देखी कि झट अपने विचार बना डाले। यह मेरी बहुत ही बड़ी कमज़ोरी है, मुझे इससे पीछा छुड़ाना ही होगा। इस सारी घटना में तो सारा दोष मेरा ही है, उसका कोई कसूर नहीं। इस समय मैं पुल की दीवार के सहारे खड़ा खड़ा नीचे दूर तक चली जाती रेल की पटरियों को देख देख कर अथाह आश्चर्य करता रहा कि वे कौन सी और कैसी दुश्चिंताएं रही हों कि जिनके कारण मंदिर के उस कोने में बैठकर मैं सिसक सिसक कर रोया हूँ, और क्या वे बातें वास्तव में इस लायक थी कि उन पर बैठकर यूँ घंटों सिर खपाया जाए और यूँ रोया जाए। उस समय मैं उसके अपेक्षापूर्ण व्यवहार, पत्र न डालने की गुस्ताखी सबको भूल गया। अब समर जो है वह पुल के ऊपर से खड़ी रेल की पटरियों को देख रहा था और वह विभिन्न विभिन्न की बातें सोच रहा था कि क्या कारण था कि वह इतना दिन तक इतना दुखी रहा और वह कौन सी दुश्चिंताएं थी कि वह मंदिर के उस कोने में बैठकर सिसक सिसक कर रोया था, और क्या वे बातें वास्तव में इतनी लायक थी कि उसके ऊपर बैठकर इतने घंटों तक रोया जाए। उस समय उसके अपेक्षापूर्ण व्यवहार, पत्र न डालने की गुस्ताखी सबको भूल गए। और वह जो प्रभा से अपेक्षा कर रहा था कि प्रभा उसको क्यों नहीं लिखती, प्रभा उसके बारे में क्यों नहीं कुछ बोलती, वह सब कुछ तब वह भूल गया था। काफ़ी देर बाद जब याद आया तो भाभी ने न जाने कहाँ से निकल कर कहा, लाला जी खाना वाना नहीं खाना, वह भूखी बैठी है। यहाँ तो राह देखते देखते पलकें सूज गई कि कब आए, अब आए, और लाला जी के सुबह से दर्शन ही नहीं हो रहे। आज तो तुम सुबह के गए, अब आए हो, मैं जानूं कॉलेज के बाद भी नहीं आए। परिहास उनकी वाणी से फूट पड़ा। और फिर समर अपने घर आ जाता है और उसकी भाभी उसे कहती है कि लाला जी चलो चलकर खाना खा लो, वह भी भूखी बैठी है, यहाँ तो तुम्हारी राह राह देखते देखते पलक सूझ गई।
तुम जो सुबह निकले वो तो अभी आए, तुम तो कॉलेज के बाद भी घर नहीं आए। इधर मैंने बेकार की बातों की तरफ ध्यान देना छोड़ दिया था और सिर्फ ज़रूरी बातों का ही जवाब देता था। अक्सर ही भाभी के मजाकों का बुझे से स्वर में जवाब देकर समाप्त कर डालता। किसी से बात करने का मन नहीं होता था। चाहता था उसी व्यवहार को इस समय भी बनाए रखूं ताकि कोई मेरी इस आकस्मिक परिवर्तन को भांप ना ले। बड़े संदिग्धता स्वर में कहा, हाँ मुझे यूं ही भाभी कुछ काम था। अब समर जो है वह भाभी की बातों को नहीं बोलना चाहता था, वह भाभी की बातों को उत्तर नहीं देना चाहता था, तो उसने ऐसे ही कह दिया कि हाँ भाभी मुझे कुछ काम था जिसकी वजह से मैं घर नहीं आ पाया था। प्रभा के आने का भी पता नहीं, भाभी बोली। मैंने यूं उनके चेहरे की तरफ देखा मानो उनकी बात को नहीं समझा। फिर सहसा जल्दी मचाता सा बोला, भाई मुझे कुछ नहीं पता, तुम मुझे पहले खाना दे दो, भूख लगी है, फिर बैठकर पढ़ना है। और जब भाभी ने उससे पूछा कि क्या तुम्हें पता है कि प्रभा वापस आ गई है, तो समर नाटक करते हुए कहता है कि नहीं मुझे वैसा कुछ भी नहीं पता, आप मुझे खाने को दे दीजिए, मुझे भूख लगा है। पीछे खाना मिलेगा, पहले मिठाई खिलाओ, कहीं दूर गहराई से मुन्नी की आवाज़ सुनाई दी। जवाब में भाभी हंस पड़ी, अरे इन्होंने खिलाई मिठाई, ससुराल की मिठाई खाने को तो बड़ी जल्दी लपकेंगे, वह हंसते समय सुंदर लगती हैं। अरे तुम छोड़ो मिठाई विठाई भाभी, मुझे तो रूखी रोटी दे दो, यही बहुत है। मुबारक हो मिठाई तुम्हें और ससुराल वालों को। मैंने व्यवस्था के भाव से कहा, खा पी कर जल्दी पढ़ने बैठूंगा, बोर्ड के इम्तिहान है। इस समय भाभी प्रसन्न दिखाई दी। अब जब समर को उसकी बहन ने ताना मारा कि खाना तो बाद में खाना, पहले मिठाई खिलाओ, तो उस पर भाभी ने भी ताना मारा कि इनको तो अभी मन कर रहा होगा कि कब ससुराल की मिठाई खाएंगे। लेकिन समर कह देता है कि मुझे कोई भी इंटरेस्ट नहीं है उस मिठाई खाने को, आप ही लोग उस मिठाई को खाइए। इस पर सभी हंस पड़ते हैं और इसी के साथ हमारा इस अध्याय का एक पार्ट पूर्ण हो जाता है। और आज के लिए हम बस यहीं तक रखते हैं, अगले दिन हम बाकी का अध्याय को कंटिन्यू करेंगे। तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिए और इस लेख को पढ़ते रहिए।
सो गाइज, हमारी ये आज की वीडियो यहीं पे ख़त्म होती है। एंड इस वीडियो को ख़त्म करने के साथ साथ मैं आपको बस एक ही एडवाइस देना चाहता हूँ कि आप प्लीज़ इस वीडियो पे पूरे डिपेंडेंट ना हो जाएं। मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप जिस भी बुक को फॉलो करते हैं आप एक बार उस बुक को जाके पढ़िए, एकदम से इस वीडियो पे डिपेंडेंट मत हो जाइए। एंड अगर ये वीडियो को आप एग्जाम के समय में देख रहे हैं then I request you not to take this video as the only source जिससे कि आप एग्जाम में अच्छे मार्क्स स्कोर कर पाएँ। आप प्लीज़ जाके अपने कोई भी टेक्स्ट बुक हो उसे अच्छे से पढ़िए।
तो गाइस आशा करता हूँ कि
ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी और अगर ये वीडियो आपके लिए थोड़ी सी भी हेल्पफुल रही होगी तो प्लीज इस वीडियो को एक बार लाइक जरूर कर दीजिए। और अगर आप ऐसे वीडियोस और भी फ्यूचर में देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिए। और अगर आपके कुछ भी डाउट्स, क्वेरीज या फिर क्वेश्चंस हैं उनको कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर कीजिए। एंड अगर आपके कुछ ऐसे दोस्त हैं जो कि इससे कुछ हेल्प पा सकते हैं तो इन ये वीडियो आप उनको भी प्लीज जरूर शेयर कर दीजिएगा। तब तक के लिए do take very good care of yourselves and bye bye and जय हिंद।